नमस्कार, मेरा नाम है अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज हम डिस्कस करेंगे upset welding के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। Upset Welding को butt welding भी कहा जाता है। Upset Welding को resistance welding की कैटेगरी में रखा गया है, यानी यह हमारा एक resistance welding का टाइप है। Resistance welding मतलब रेसिस्टेंस का यूज़ करके हम हीट को प्रोड्यूस करते हैं और उस हीट से हम यहाँ पे वेल्डिंग करते हैं। इसको एक छोटे से फॉर्मूले से भी इजीली समझा जा सकता है, जो होता है H is equal to I square R T. Detail में इस फॉर्मूले को समझने के लिए आप मेरी resistance welding जरूर देखिए, लिंक या फिर आपको प्लेलिस्ट में ये इजीली मिल जाएगी। अब बात करते हैं कि resistance welding में किसी भी प्रकार के फ्लक्स का या फिलर मटेरियल का यूज़ नहीं किया जाता, तो फिर इसका नाम upset welding क्यों पड़ा, इसको समझते हैं। देखिए, अपसेट का मतलब होता है प्रेस टुगेदर, प्रेस टुगेदर यानी कि जब दो चीज़ों को आपस में प्रेस किया जाए तो उससे वो जुड़ जाती है। इसी प्रिंसिपल के बेस पे इसका नाम upset welding रखा गया है। कैसे जुड़ती है इसको समझते हैं। ये मेरा एक स्केमेटिक diagram है upset welding का। यहाँ पे मेरे दो क्लैंप है, क्लैंप इसे वन कह लीजिए, ये क्लैंप टू मान लीजिए। ये दोनों के दोनों क्लैंप्स जो होते हैं वो कॉपर मटेरियल के बनाए जाते हैं, सी you copper C you, ठीक है। कॉपर के इसलिए क्योंकि कॉपर हीट का एक अच्छा कंडक्टर है। अब ये किस नेचर के होते हैं, ये हमारे स्लाइड कर सकते हैं, यानी ये एक्सिस की डायरेक्शन में, यानी ऑब्जेक्ट के एक्सिस की डायरेक्शन में इजीली मूव कर सकते हैं। तब जब हम दोनों वर्क पीस को इन क्लैंप में फंसा देते हैं, यानी फिक्स कर देते हैं और बहुत टाइट कर देते हैं ताकि ये इजीली निकले नहीं। अब हम इसको मूव करके इन दोनों के जो एंड्स होते हैं उनको मिला देते हैं। जब इन दोनों के एंड्स आपस में मिल जाते हैं, कनेक्ट हो जाते हैं, तब हम यहाँ से एसी पावर सप्लाई का यूज़ करते हैं। यहाँ पे एसी पावर सप्लाई या ट्रांसफार्मर से होते हुए, ट्रांसफार्मर जो है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर क्या करता है, वोल्टेज को घटा के हमारे करंट को बढ़ा देता है। तो यहाँ पे हाई करंट हमारा दोनों क्लैंप की तरफ बढ़ता है। इस तरह से ये हमारे एक सर्किट का निर्माण करते हैं, यानी ये एक सर्किट बन जाता है। अब यहाँ पे रेसिस्टेंस क्यों कहा गया है उसको समझते हैं। जब यहाँ पे ये एक सर्किट बन जाता है, अगर हम माइक्रो लेवल से इस एरिया को जूम करें तो ये कैसा होगा। देखिए इन दोनों एंड्स, ये जो दोनों एंड्स हैं ये परफेक्टली फ्लैट नहीं होते, कुछ ना कुछ रफनेस होती है, जिसको हम पीक्स एंड वैली के नाम से भी जानते हैं। ये शीट वन है और ये शीट टू है। ये शीट, ये शीट टू, इन दोनों के बीच में पीक्स एंड वैलीज होती है। ये पीक्स एंड वैलीज क्या करती है, एक तरह से गैप बनाती है। अब ये गैप बन गया तो क्या होता है, जब यहाँ से करंट आता है तब करंट यहाँ पे रुक जाता है इनके एज पे आकर, और फिर उसको जंप करना पड़ता है उधर जाने के लिए। जब यहाँ पे जंप करता है तो यहाँ पे हाई रेसिस्टेंस डेवलप होता है। इस हाई रेसिस्टेंस के कारण बहुत ज़्यादा हीट डेवलप होती है। अब जब यहाँ पे हीट डेवलप हो गई तो ये जो पूरा का पूरा जो जोन है ये वाला, ये चला जाता है प्लास्टिक स्टेज में। ये हो गया प्लास्टिक स्टेज में या प्लास्टिक जोन कह लीजिए। जैसे ही ये प्लास्टिक जोन में जाता है तब हम यहाँ से फोर्स अप्लाई करते हैं इन दोनों जॉ के थ्रू, और यहाँ पे जो फोर्स अप्लाई किया जाता है एक दूसरे के अगेंस्ट किया जाता है, यानी दोनों एंड्स के अगेंस्ट में, दोनों अंदर की तरफ अपना हाई प्रेशर अप्लाई करते हैं। ये ऑलरेडी प्लास्टिक स्टेज में है हमारे एंड्स, हाई प्रेशर के कारण क्या होता है, ये दोनों एक दूसरे के अंदर इन कर जाते हैं और इसके बीच में जो भी हमारा मोल्टन मेटल या ऑक्साइड होता है वो बाहर की तरफ निकल जाता है। यहाँ पे ये बाहर की तरफ आ जाएगा और यहाँ पे हमारा ये वेल्ड का निर्माण कर देगा। ठीक है, बाद में हम इसको किसी भी एडिशनल अदर्स मशीनिंग प्रोसेस से इसे इजीली हटा सकते हैं, जैसे कि ग्राइंडिंग करके। इस कारण इसका नाम पड़ा upset welding, क्योंकि यहाँ पे हमने दोनों को प्रेस किया एक हाई प्रेशर के द्वारा। वो एक्सटर्नल प्रेशर हम किसी भी हाइड्रोलिक मशीन से या फिर किसी भी अदर सोर्स से यूज़ कर सकते हैं। मेनली इसका यूज़ जो होता है सिलेंड्रिकल पार्ट्स में, जैसा कि यहाँ पे मैंने बनाए हुए हैं, दो सिलेंड्रिकल पार्ट्स में ही किया जाता है। दोनों सेम डायमीटर के होने चाहिए। हाँ, ये है कि ये सॉलिड भी हो सकता है या अंदर से होलो भी हो सकता है। अगर सॉलिड है तो आपको ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करना पड़ेगा, मगर अगर ये अंदर से होलो है तो फिर आपको इसमें प्रेशर कम अप्लाई करना पड़ेगा और इस तरह से आपका वेल्ड क्रिएट होता है। इस वेल्डिंग को कहा जाता है upset welding.